अब फिरेंज आज हम वेबसाइट बनाना सीखेंगे जोगी फिरी में अपनी वेबसाइट मिना जा सकती है देखें वर्डप्रेस पे एक वेबसाइट होंती है से पहले हम अपना लोकल होस्ट इसरवर एक्टिव करेंगे आपके पास आपाचे जैंप याव एक्टिव कर लीजिए फिर एक्टिव परने के बाद अपना ब्राउजर खोड़िए इस पे गूगल पे फरेस्ट आप वर्डप्रेस.org से डाउंडोड करेंगे इसका फाइल तो मैं यह पासे एक्टिव कर चुका हूँ अब आप गूगल पे जाएं टाइप करिए वर्डप्रेस वर्डप्रेस.org नहीं वर्डप्रेस.org से डाउंडोड यह इस पे डाउंडोड पे किलिक करिए 5.2.2 लेटिस्ट वर्जन अविलेबल है यह आपका डाउंडोड हो ज मैं आगे बढ़ाता हूँ इसकिप करके वीडियो यह डाउंडोड मेरा हो चुका है अब कि हम फोल्डर पे जाकर इसे एक्स्ट्रेक्ट कर लेजिए मैंने इस पे एक्स्ट्रेक्ट किया एक्स्ट्रेक्ट करने के बाद इस फोल्डर को जो अभी डाउंडोड किया इससे एस्ट्रेक्ट फाइल जो हमारी लोकल होस्टर पर गी अवेलेबल है वहाँ पे पेस्ट करने होगी तो यहां से कॉपी कर लिया इस्ट्रेक्ट करने के लिए हमें एक फोल्डर बना दिया डबलू पीटू पेस्ट हो गया अब पेस्ट करने के बाद यह हमाना पेस्ट हो जोगा रिनेम कर दिया रिनेम करने के बाद अपने ब्राउजर पर जाएंगे यहां पर डेटाबेस बनाने के लिए लोकल होस्ट का जो कोड है यह 127.0.0.1 सेल एस माई पी माइडमिन यह पीएच्पी माइडमिन पर जाकर न्यू पर या डाटाबेस पर क्लिक कर रहेंगे डाटाबेस नेम डाल दिजे के रिए टू डाटाबेस नेम यह हमारा वेबसाइट डीपी के नाम से डाटाबेस बन चुका है अभी यह वेबसाइट डीपी देखे कहां पर यूज होगा फिर सेम लोकल होस्ट का जो कोड है और माहे अडेस अटाबेस रहने फोंहों को डाटाबेस नेम कारा यह लगवेश्वेश्ट यह लगवेश इंगलिस्ट गूह रहने के बादे गाते दीखेवी पहीं वक्लीए नेम से लाटा में टाटाबेसनेम username root आएगा, default root पास्वर्ड रखना नहीं है, localhost wp install, run time, admin का user id देजिए और पास्वर्ड बना देजिए, इससे कि admin पे login किया जा सकता है, इस पे my website name डाल दिया, admin और इसका password आब आपके पास्वर्ड बना लेजिए, जो ठीक है, submit button पे जा कर, confirm password किया, यह इवर email id यो भी आपके पास हो, वो डाल देजिए, पास्वर्ड रिसेट करने के लिए email id के use जरूरी है, then install, install button पे प्रैस करने के बाद, हमारी site install, complete process पे पहुँच रही है, successfully install हो चुकी है, admin पे login करेंगे, user id पे जो बनाई होई थी user id, वो डाल देजिए, अच्छा है, इस पे एक चीज देखिए, हमारी site कैसी है, वो देखिए, इसमें सिफ content है, कुछ भी नहीं है, अब इसे total, हम चेंजर कर देंगे, admin, password जो डाला था, login किया, इस पे admin panel पे पहुँच गए, admin पर जाकर, theme भी जाना है, appear की theme, and add new theme, पिर, यहां से कोई theme सेलेक्ट कर लीजे, something, something, यह वाली theme, यह news बाग, क्लिर मग, सेलेक्ट करते है, install पे किलिक कर यह, theme के install बटन पे, देखिए, install बटन पे किलिक कर दिया, अब देखते हैं, चलिए थोड़ा से टाइम लेगा, यह तब आगे बड़ते हैं, यह हो क्या, active कर दिजिए, फिर theme काफी आती है, अब यह कुछ नहीं करना, प्लगेंज से पे किलिक करिए, continue, refresh किया, कुछ इस तरह module बना, color mark theme पे किलिक किया, finally हमारा, यहाँ किलिक किया, install, तो dummy content इस पे install हो जाएगा, हमारी site, dummy content हमारा active हो रहा है, हो गया, यह हमारी customization site इस तरह बन चुकी है, देख सकते हैं, फिर logo changes करने के लिए, जो भी customization आप चाहें, तो change कर सकते हैं, यह लोगो मैं करके दिखा रहा हूँ, says apply file select करें, और इस तरह logo change कर लिजे, इस तरह content modification कुछ भी आप changes कर सकते हैं, यह रहा हमारा logo set हो चुका है, then public content रोगे titles और heading change कर दिजे, जो आपकी site का नाम हो, आपकी site का नाम लाज दिजे, अब हमारी site, color बगेरा changes करने के लिए है, तो आप एक बार देखते हैं और इस पर आशाने से आप changes कर पाएंगे, यह पूरी, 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 फिरी site है, इस पर इस पर, इसका view देखे कैसा है, मैं आपको एक एक चीज़ देख दिखा देता हूँ, पहले, यह customization पर, यहां तक footer, अब इसका बनी हुए site हमारी चेंजेस हुए, तो उस site पर जाना है, यह हम इस पर साइट पर पहुच गए, हमारी site बन चुकी है, फिरी में, यह हमारी site, इससे आप अपना business क्यों कर सकते हैं, चुछ अपिता हम्ेमार ही, हमारी site, आप नहएसथाट तर लुद हमेरी ARE कुंए, बारे रगिवता हैं, नह पोरे किष्टानीट थार वाय के देख झाए動画 हमेंने।